लोव स्टुडेंट लेट्स क्रैक यूपी सी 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 के हिंदे प्लेटफॉर्म पर मैं शंकर्ज आप लोगों का श्वागत करता हूँ आप अनकाडमी का सब्सक्रिप्शन कैसे लें और इस सब्सक्रिप्शन को लेकर आप क्या क्या बेनिफिट उठा सकते उससे पहले आप एरे बारे में जाने मेरे पास आट वर्सों के टीचिंग एक्सपेरियंस है और मैंने दिल्ली और दिल्ली के बाहर देश के कई प्रतिष्टे तंस्थानू और शेहरों में पराया है मैं History और Geography optional paper तता सामा नद्यन का सेक्षन करता हूं मैंने UPSC के जो बार इंटर्यू दिये है UPSC का मैंने इक córb exist और cc का मैंने एक बार इंटर्यू दियए है। यह मेरा Unacademy का говорю करें सस्क्राइब कर लेंolate कि लसे समभ त्प्राश करें पन्गेंस, वीपर कटिंग होती है और क्लास पैम आप यहां से प्राप्त करशक्ते हैं अब आप अनकाडमी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं इसके लिए शबसे पहले आपको अपने मुबाइल के प्ले स्टोर से जाके अनकाडमी का लर्निंग आप डाउनलोड करना होगा अब आप अपन अकाडमी का सब्सक्रिप्शन और का बेनिफिट उठा सकते हैं जब आप अपने सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको क्या-क्या बेनिफिट रता है है छो सबसे पहले हैं घुप क्लास मिलता है इस लाइब क्लास में आप अपने इट्टेटर के साथ डिसक्सन करके चैट करके क्लास से संबंदी जो भी डॉट होती है उसको आप क्लियर कर लेते हैं दूसरी इसमें आपको लाइब टेस्ट और प्रिपरेशन पीटी और मिंस के तैयारी कितनी हुए उसको ट करते हैं पर थाता भीर का हिस्सा नहीं बनते इसके सबसे लार्जेस्ट ओनलान एडुकेशन प्रेटफॉर्म से जुड़ जाते हैं और फिर इसके टॉप एडुकेटर से मार्क दर्शन लेते हैं और अनकाडमी के द्वारा यूपीएसी हिद्धी माध्यम के लिए चलाएगे पंद्रहच जार्शे भी अधिक परकार के कोर्शे जो यूपी के लूपी एससे के प्रलिम से संबन्दित है जो मेंसे संबन्दित है और जो इंटर्व्यू गाड़ियन परग्राम से संबन्दित है आप उसका बेनिफिट उठाते हैं तात अनकाडमी के एक यह उन्से 1500 रुपया है जैकिन जैदी आप मेरा रिफरल कोर्ष शंकर वाइटी पर्योग करेंगे तो आपको 10% मिलेगा उसके बाद 12 मंत का सब्सक्रिप्षन आपको सब्सक्रिप्षन लेना चाहते है और मेरा रिफरल कोर्ष शंकर वाइटी पर्योग करेंगे तो यहां भी आप 10% रिसकौंट पाएंगे अब 24 को सब्सक्रिप्षन आपको 64800 में प्राप्त हो जाएगा यह प्रकार यदि आप GS का Iconic Subscription लेना चाहते हैं तो GS के Iconic Subscription के 12 मंत का सब्सक्रिप्शन पिस 99,500 रुपिया है येकिन यदि आप मेरा referral code शंकर वाईटी प्रियोग करेंगे तो आप 10% discount पाएंगे तो 12 मंत का जो Iconic Subscription है आपको 56,550 में प्राफ्ट हो जाएगा Iconic Subscription में आपको मिलता क्या क्या है जिसमें आपको Daily Lab Class, Test Series, Unlimited Practice, Structure Schedule, Personal Coach, Daily Men's Coach and Answer Practice, Study Plan और Personal Feedback इसमें जो Personal Coach और Daily Coach and Answer Writing है वो आपके लिए सबसे जादे beneficial है तो कि जब आप Civil Services की तयारी करते हैं तो एक proper mark दर्सक होना चाहिए जो आपको बताए कि आपकी तयारी कैसे चल देगे, किस दिसा में जा रही है आपके द्वरा लिखे हुए प्रशनों को वो टेक कर आपको सही तरीके से दिसा निरदेशित कर चाहिए इस द्रिश्टिकों से आपके लिए आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन जादे beneficial है आप बोलें फिर आप ऑप्शनल पेपर का वी अलग से सब्सक्रिप्शन रह सकते हैं और ऑप्शनल पेपर के बारह मंत का जो सब्सक्रिप्शन फेश है यह 27,500 रुपया है और जदी आप मेरा प्रियोग करेंगे तो आप 10% डिसकाउंट पाएंगे तब बारह मंत का जो ऑप्शनल पेपर का सब्सक्रिप्शन है वह आपको 27,750 में राप्त हो जाएगा अनकाडमी के द्वारा जो एक मेगा कॉंपेटिटिव यो पीसे-से के लिए बैटल की शुरुआत की गई है जिस इसमें आप पाटिसिपेट करके इस कमबाट में आप धेड़ सारे एक्सैटिंग प्रैजिज जीच सकते हैं और आप किस प्रकार के प्रैजिच जीच सकते हैं वह भी आप देख लेए यहां पर पहला प्रैज एक लॉप्टॉप फिर आपको शेकेड़ में एपल सब्सक्राइब मिलेगा और अंड्रेड रंकर्स तक टॉप अंड्रेड रंकर्स को अमेजन वासर्ट जो है सो हजार रुप्य तक का दाप्त होगा तो आप इसमें पार्टिसिपेट करके प्रैज जीतने का अवसर पास सकते हैं ताथी अनकैडमी के द्वारा जो अब यूपीएसी प्रलेम्स के लिए उनली छे महीने समय बचा रहा गया है उसको ध्यान में रखते हुए यूपीएसी दोजार इसके प्रलेम्स के लिए विसे इस फोकस प्रोग्राम सब चलाया ज जाएगा प्रलेम्स का टेस्ट होगा सिविल लाइव क्लासे जो है सो पांसो आवर के बीच होगा स्ट्रक्टर से मिलेगा डॉट क्लियरिंग सेशन मिलेगा और इंडिया के टॉप एडूकेटर आपका मार्क दर्शन करेंगे तो आप 15 दिसंबर्श होने बाले इस प्रोग 2022 के लिए और 2023 के लिए तो आप किसी में इसमें अडिशन लेकर अपने लक्ष को अपने टार्जिट को प्राप्त कर शकते हैं आप अनकाडमी के एक या दो वर्शों का आइकोनिक यार प्लस सब्सक्रिप्शन लेकर आप इसमें कर सकते हैं और पिर इंडिया के टॉप एड लिया है कि बावर का भारत आगमन किस प्रकारशे होता है और फिर बावर के समक्ष किस तरह की चुनौतियां थी किस किस चीज़ पर उन्होंने काम किया कैसे काम किया तो अल्पकाल का बावर का सासन काल केवल 1526 से लेके 1530 इस चार बरसों में बावर चार युद लरे और फ तो आज कि इस लेक्चर में हम लोग हुमायूं के बारे में पढ़ेंगे और हुमायूं के बारे में जो हम लोग परने के लिफ ले जाएंगे 56 के बीच कुछ second phase में भी इसका सासन काल है छे महिने का प्रमुक्रुप से हिमायू का जो पहले phase का सासन काल है 1530 से लेके 1540 तक इसमें सबसे पहले हम लोग चर्चा करेंगे कि हिमायू जब शासक बनता है बादसाफ बनता है इसके सामने चुनोती क्या थी क्या चुनोती थी इसके बारे में चर्चा उसी के संदर्म हिमायू को समझा जाएगा चुनोती के बाद हम लोग देखेंगे कि समाधान के लिए हिमायू क्या काम करता है शमाधान के लिए इस नोशिप्र करने के बाद इसीमें इसका बहुत सारा section आज जाएगा और तीसरा हम लोग देखेंगे हिमायू का शासक के रूप में मुल्यांकन करेंगे, शासक के रूप में मुल्यांकन, यह optional paper कस्तर का discussion हो जाएगा, क्योंकि जब हम एक सासक के रूप में मुल्यांकन करेंगे तो ये काफ़ी डीप जाएगा आखिर उसकी सफ़ता और सफ़ता का मुल्यांकन करेंगे क्योंकि इतिहास में इतिहासकारों के द्वारा हिमाईयों के उपर कई सारे क्लेम लगाएगे हैं कई सारे सासकुन्स और सफ पाएंगे कि आखर हुमायू के समक्ष क्या क्या चुनोतियां थी और किस तरह की समस्या थी तो सबसे पहले हुमायू जब 1530 इस भी में सासक बनता है तो सासक बनने के पास उसके पास किस प्रकार की चुनोती थी उस चुनोती को देखते हैं सबसे पहला चुनोती क्या था कि जैसे मैंने पहले ही बताया था कि बावर का सासन का बहुती अल्प समय का चार वर्ष का समय मिला और चार वर्ष में उसने चार हुद लरा तो पहली समस्या हुमायूं के पास किया थी कि बावर द्वारा अस्थापित प्रशासन को करना था क्योंकि वावर को इसका अवसर मिला नहीं था तो प्रशासन का द्रिड़ी करन करना एक चुनावती थी दूसरा चार युद्ध लरे थे और वावर के पास आर्थिक समस्यां भी थी मैंने दिसक्शन किया था कि काबुल पर जो वह था पहले तो काबुल किया भी इतन अर्थिक स्रोत का अस्थाई करन क्योंकि जब तक आर्थिक स्रोत का अस्थाई करन नहीं होगा तब तक राज्य के सुद्रिडी करन में दिक्कते होती है दूसरी चुनावती इसके पास थी कि हलांकी बावर ने अफगानों को पराजित तो किया था दो बार पराजित किया एक बार इब्राहिम लोग्जी दिल्ली शल्तनत के सासक जो अफगान थे और फिर घागरा की युद्ने भी लेकिन अभी भी अफगान सक्ती बची हुई थी और अफगान जो थे वह अभी भी मुगलों को भारत से बाहर निकालने के फिराख में लगे हुए थे तो अफगान स हमाईयू के सामने क्या था कि गुजरात के आप आपने चाक्ति का विस्तार कर रहा था तो बहादूर्शाह की चुनावकर्ण तंद वह गुजरात तक बर चुका था तो पुझ्राट और फिर किया था कि इसके सामने क्या था कि अगमन के समय हमने बताया था कि जब भी शाषत की मृत्य होती थी तो तो यही तैमूरी परंपरा यहां भी और बावर की जब मृत्यों होते तो उसने हमायों को एक शलह के हिदायत भी दिया तो इस समय जो बावर थे बावर के बाद की बार की हमायों सासक लेकिन इनके भाई वायों में एक कामरान था दूसरा असकरी था और तीसरा क्या था कामरान असकरी था तो ये जो कामरान असकरी थे बेसिकली क्या था कि राजी का विभाजन हो जाने से क्या हुआ था कि राजी का आर्थिक अधार भी कमजोर हो चुका था और इन भाईयों के मध्ये जो कामरान थे असकरी थे और जो हिमाईयों के भाईय थे इनके बीच आपसी जो एक तरीके से कहेंगे कि द्वंद था दिल्ली के सिंभासन पर ल ले थे प्रशासन का दृडड़ी करन भी नहीं हो पाया था आर्थिक स्रोथ जन्रेट नहीं हो पाया था अफगान की चुनोती थी गुजरात के सासक बहादुर तेमूरी परंपरान करनेशा के कामरान के द्वारा काबुल और कंधार पर अधिकार जाहिर राज्य का जो प्रवेश्त दौड़ार है क्यों हो गया हलां कि एक तरीके से देखा जाता जो विभाजन की परंपराती उसे के तहत हुआ था और काबूल और कामरान की काबूल और कंधार की आई उतनी नहीं थे इसलिए आगे चलकर कामरान के द्वरा क्या क्या जाता है कि मुल्तान और लाहोर पर भी अधिकार कर लिया जाता है मुल्ता और लाहर कामरान के कबजे में चला जाता है तो इस समय हिमायूं कुछ कर नहीं सकता था क्योंकि वह दूसरे मूर्थे पर फसा हुआ था लेकिन इसका दोनों पक्ष है एक यदि इसके कारण राज्य का आरती का धार कम दूर है क्योंकि मुलतान और लाहर शंबर्द प्रदिकार कर लिया यदि इसके कारण राज्य का आर्थी का धार कमजोर हुआ और जाहर सी बात है आर्थी का धार कमजोर हुआ और शाथ ही सामराज्य का विभाजन भी हो गया लेकिन इसका एक लाफ देखा जया तो यह जरूर हुआ कि कामरान जो था जो पस्षिम में पर पस्मी सीमह की सुरक्षा मिल गई और इसका या लाब में लेकर अपना यह विस्तार कर इसका था और ग्यान दे सकता कर से देंब था निल्टांती वह बरी चुनोती थे यह इक तरीक Der iş है यह दोनुart दृष्टिकों से काफी ससक्त प्रांथ था एक आर्थिक रुप से ससक्त प्रांथ हाथ से निकलने के कारण आर्थिक आधार जरूर कमजूर हुआ लेकिन इसका सामरिक लाग मायू को जरूर मिला था यह ध्यान में रखेंगे अब जब यह सासक बनता है तो सासक बनने के बैके लिए सबसे पहला काम करता है कि हुमायूं के द्वारा 1535 में युद्ध यह लगता है जिसके जो घरतक कैते हैं ये जो अफगान होते हैं बिहार और बंगाल के पुर्वी यूपी के अफगानों एबम हुमायूं के बीच होता है अफगानों एबम हुमायूं के बीच और इसमें क्या होती है इस दोरहा के युद में हुमायूं की विजय होती है वो अफगानों को दमित करने में हुमायूं की विजय होती है यह ध्यान मेंरों को समझने के लिए आपको सब्सक्राइब करेंगे कि उसको फेजंगे कंसस के समझना कि पिर इसके बाद 1532 में ही वो क्या करता है कि एक चुनार के किले का घेरा डालता है और चुनार का जो घेरा डालता है तो इसके अब कई आस्पेक्ट निकल कराते हैं सबसे पहले इसके बारे में जानना है कि आखिर हिमायू ने चुनार का घेरा डाला क्यों सबसे पहला देखे कितना हम conceptual area में आपको ले जाएंगे क्यों डाला दूसरा इसमें हम लोग देखेंगे कि क्या परिनाम हुआ इस घेरे डालने का चुनार के घेरे डालने का क्या परिनाम हुआ और तीसरा हम लोग देखेंगे कि ये जो चुनार का घेरा डाला क्या परिनाम हुआ और फिर चुनार का घेरा उठाता क्यों हो चुनार का घेरा क्यों उठाता है क्यों उठाया ये एक प्रश्ण है कि आपके सामने तो सबसे पहले जो चुनार का किला था उस समय वो चुनार का किला सेरखा के कबजे में था सेर खान के कबजे पोले का सेРЕशा के कबजे में था और चुनार जो था एक तरीके से आप देखेंगे यह उपी में आसपास के था यह तो चुनार जो था यह तरीके से आग्रा से फूर्व की और जाने वाले जो जल मार ते आप बसे पहले और ऑर जो कि उसका सब्सक्राइब जो बिहार और बंगाल की और रास्ता निकलता था आघरा से पुर्व की और जाने वाले आगरा से पुर्व की ओर चुकि अफगान इसके लिए चुनोती था आगरा से पुर्व की ओर जाने वाले जाने वाले अलमार्ग और जलमार्ग पर चुनार के किले द्वारा प्रभाव किया जा सकता था तो ये एक सामरिक महत्युका था और इसके इसी सामरिक महत सफल सेरखन की उत frågor हहे इसे कszy नहीं होतब होता है और चुनार का किला का क्या कि उसने हमाई को क्या होता है कि चुनार का कि झी woven को तक डालने के बावजुद । क्या होता है कि यह चुनार को जीत नहीं पाता है और चुनार का घेरा इच्छे उठाने के लिए हमायू को क्या होता है दिवस होना परता है लेकिन चुनार का किला जो वो डालता है और छे मैने के बाबजुद भी उठा नहीं पाता है इसका परिणाम यह हुआ कि सेर्खा को और हमायू दोनों को समझोता करने के लिए मजबूर होना परा है। हमायू ने भी समझोते की राह पकर ले और शेडखा ने भी समझोते की राह पकर ले। झाले, और जब समझौता हुआ, तो 3 महत्वपूर्ण point उस समझौते में डालेगे, जो एक तरीके से हिमायों के favor में था, तब से पहला कि चुनार पर सेर्खा का कभजा जरूर बरकरा रहा। चुनार पर समझोते के था चुनार पर सेर्खां यानि सेर्षा का सेर्खां का कबजा मान लिया गया की रहेगा लेकिन दूसरा क्या था कि तेर्षा ने मुगलों की शम प्रभुता को स्विकार किया मुगलों की प्रभुसत्ता को यानि शभर जनिटी को स्विकार किया प्रभुसत्ता को स्विकार कर लिया प्रभुसत्ता को स्विकार और तीसरा पॉइंट की सेर्खां ने अपने एक पुत्र को हुमायूं के यहां भेजा यानि के तरीके से हुमायूं के पास भेजा हमायों के पास भेजा तो ये जो चुनार का किला था जो 1532 में डाला गया था क्यों डाला गया सामरिक महत्व, क्या सामरिक महत्व का ये बता दिया 6 महिना तक लगबग घेरा डालने के बाबजूरत भी हमायों इसको जीत नहीं पाया तो दोनों संदी समझोते पर मजबूर हुगा और संदी समझोते का नुशार चुनार पर सिर्खा का कब्जा बरकरार रहा सुर्षेर खाने मुगलों की प्रवुसत्ता को स्विकार कर लिया और शेर खाने अपने एक पुत्र को हुमायूं के पास बेज लेकिन अब प्रश्ण उठपन होता है कि छे महिना के बाबजोद जदी हिमायूं को चुनार के किले का घेरा उठाना ही था तो फिरिश ने चुनार की घेरा क्यों डाला था तो चुनार का घेरा सेर्खा इसलिए उठा लिया क्योंकि पस्सिम से बहादूर शाह की जो सकती चरहा तो मालवा को जीत चुका था और आगरा तक चरहाया था तो हिमायूं को लगने लगा कि एसी स्थिति में उसका यहां पर रुकना उचित नहीं होगा एक और दूसरा चुकी बादूर शाक को पूरी सक्ति के साथ दमन करना जाता हिमायूं तो ज़्यारी से बात है कि शेनä एक जगह होनी चाहिए जदि वो अपने सेना को विभाजित कर तो चुनार के घिरे के पास देता और आधा सेनर कर जाता तो भू सकताथ कि चुनार के मुरचे पर वी व crude दूख़ी होता तो यहां तक इसकी रननिती ठीक दिखाए देती है कि उți चुनार के घिले के के घेरा डाला शफलता नमिली समझोता कर लिया जिक तरीके से बराबर और अब अपनी पूरी शक्ति के साथ वे गुजरात के बहादुर शाह जो लगभग आगरा तक उसके राजी की सीमा मिलने लगी थी मालवाजी दने के बाद वह उसको सक्ति के बल पर दमन करना चाहता था इसलिए 6 महिने के बाद वो चुनार के किले का घेरा उठा लेता है तो जाहर सी बात है कि अब जब चुनार के किले का ये परिनामरा इस तरीके से ये पूरा इसका कंक्लूजन है और क्यों उठाया तो बहादुर शाह की सक्ति का दमन करने के लिए तो जाहर सी बात है कि आप ध्यान से देखेंगे तो सबसे पहला इसमें हम लोग ये जानेंगे कि जो बहादूर शाह था बहादूर शाह के साथ संघर्ष का कारण थे इसका कारण क्या था इसको पहले जानते हैं उसके बादे कि बहादुर शाह भी हुमायों के हमुमर का सा सकता और काफी मजबूत सा सकता तो इसका सबसे पहला कारण क्या था कि इस समय तक बहादुर शाह के दौरा क्या क्या गया था मालवा की विजय कर ली गए थे और मालवा की विजय करने के कारण क्या था कि गुजरा तो जाहर शिबात एक एक ऐसे सासक जो मायूं का प्रतिद्धित था उसकी सकती बढ़ना एक संघर्ष का कारण बंदा था दूसरा इसका कारण क्या था कि युद्ध का कि पहादुर्शाह के द्वारा चित्तौर का गहरा डाला गया था चित्तौर का घेरा और चित्तौर का जो घेरा डाला गया था तो उसका तो एक रेजन था ही ताति यहां की जो किवंधनती है कि यहां की रानी कर्णवती के द्वारा जो ऐसो राखी भेज कर हुमायूं से सहता मांगी गए थे कि गुजरात की बहादुर शाह जो वहां पर चित्तौर का घेरा डाला हुआ था उसके विरुत वो उसकी सहता करें और कुछ इतिहास का रिया भी एक कारण मांते हो सकता है कि इस पर हुमायूं एक रक्षार्थ सासक के रूप में वहां पर गया होगा और बहादुर शाह को प हुमायूं बिरोधी निती अपना रखी थी हुमायूं बिरोधी निती क्या अपना रखी थी जो भी हुमायूं के डर के कारण या उसका प्रतिद्वन्दी था जिसके कारण से भी चाहिए उसके डर के कारण से अन्य कारणों से जो भी हुमायूं का प्रतिद्वन्दी था उस सब को अपने यहां संरक्षन देता था, अपने यहां संरक्षन देता था, तो जाहर सी बात है कि जब आप एक सासक के विरोधी लोगों को अपने यहां संरक्षन देते हैं, तो वो सड़ेंदर काक्पेंदर होगा और वो हिमायूं के लिए सही नहीं होता, यह भी एक किया था है जो बहादुर शाह के साथ संगर्श का कारण बनता है कि इबराहिम लोदी के एक सचेरे भाय इबराहिम लोदी के रिष्तेदार शम्जेंगे एक रिष्तेदार तातरा खां था यह उफगान था तात्रा खांको इसने सायनिक सहता दी थी तात्रा खांको सैनिक और मानव संसाधन से सहता की तो इस तरीके से उपयुक्त कारण था ये बहादुर्शाह और हुमायूं के बीद संगर्श का यह पांच पॉइंट याद रखेंगे हुमायूं के बहादुर्शाह के द्वारा मालवा को जीत लिया जाना चित्तोर का घेरा डालना चित्तोर का घेरा डालने के वाद रानी करनवती जो वहां की थी उनके द्वारा आस्रय के लिए सहता के लिए राकी भीज कर याचना करना बहादुर्शाह के बहादुर्शाह न और तात्रा खांको भी सैनिक और मानव शंशादन की सहता देता है तो जाहरशी बात है कि अब अगला स्टेप क्या होगा बहामायूं का तो आप ध्यान से देखेंगे अब जब यह कारण था तो हमायूं क्या करता है कि पस्षिम की और अवियान करता है यानि कि गुजरात के पस्षिम का अवियान और गुजरात के सासक को पराजिट करने के लिए वो चलता है जैसे पस्षिम प्यूर बरता है और ग्वालियर के लिए तक पहुंशता है वैसे ही क्या होता है कि गेरा जो डाले हुए था उसको संधी करके वहां से बाग जाता है बादुर्शा चित्तोर शे समझाता करके निकल जाता है यानि कि उमायू अभी गुजरात पहुंचता नहीं है ना तो चित्तोर पहुंचता है वह वालियर्था की पहुंचता है मुगल की सेना के डर से समझाबता बादुर्शा क्या होता है कि चित्तोर के के खिले से घेरा उठालेता है वहाँ के राना से संधी समझाता करकर वहां से वह निकल जाता है यह याद रखेंगे लेकिन जब ये निकल जाता है इसके बाद क्या होता है कि हुमायूं के द्वारा क्या होता है कि दिल्ली में एक दीन्पनाह का अंदर्मान करता है। कि इसमें लगबग हुमायू जो है दीनपना भवन के निरमान में हुमायू लगबग दो डेर वर्षों का समय व्यतीत करता है इस समय यानि कि जब बहादुर शाह चित्तोर के किले से घेरा उठाके समझाता करके गुजरात निकल जाता है गुवालियर ते फिरी आगराव आ दिल्ली आ जाता है और वहाँ पर दीन बना बवन का अंदरमान करता है दो वरसों का समय इसमें लगवग लगता है यहां इतिहासकार इसकी आलोचना करते हैं कहते हैं कि एक ठीक ऐसे समय में हिमाईू को दो प्रबल सत्रू दो छोर पर मिलेते ज़दी आप इसको वरित तोर बहादूर्शा को चुनोती मिल रही थी और बहादूर्शा और सिर्खा के बीच भी साठ गाटा हिमाईू के बिर्द यह भी ध्यान में रखेंगे तो कुछ इतिहासकार यह कहते हैं और जिसमें कुछ सत्यता भी है कि दो बर्शों के समय में जब अफगान भी अपने सक्ति को सन्योजित कर रहे थे और बहादूर्शा भी जब दो बर्शों तक अपनी शक्ति को बढ़ा रहा था सन्योजित कर रहा था उस दो बर्शों के बहमुल्य समय का अपयोग हुमाईू ने दीनपना के निर्मान में खर्च कर दिया लेकिन यहां पर एक महतपूर्ण बिंद से कपजा हो जाता है तो दिल्ली जो है दूसरी राजदानी के रूप में उसके लिए तरन अस्तली के रूप में रहोगी और वहाँ से वहां से अव्यान कर शक्ता है तो दोनों पक्झ है जडि वह समय नहीं नहीं व्यतित करता है तो पुछ और सब्सक्राब गुजरात जाता था संभवता इसलिए उसने दिनपनाह का निर्मान कराया था यह इसका एक मत्तपुर्ण और मजबूत तर्क है जो आपको ध्यान में रखना है अब दीनपनाह का वो निर्मान कर लेता है तो अगला स्टेप किसके बृद्व उठाता है तो तातरा खांके बृद्व करता है और यूद्व में इसकी पराजय होती है तातरा खांकी ओर पराजय होने एक वाद्व इसे मार धिया जाता है मार धिया उससमें कि बहादूर शाह कि आता कि जब हमाईूं गुजराद का भियान करना सुरू करता है तो बहादूरु चित्तोर के किले का घिरह गश्bels ऑले उए था हूर बहादुर शाह चित्तोर के किले का घेरा डाला हुआ था लेकिन जैसे ही वह सुना बहादुर शाह कि हुमाईू और उसकी सिना या रही है वो चित्तोर का घेरा जोर कर यहां से निकल गया मांडू इत्तोर से भाग जाता है बादुर शाह मांडू और जब हुमायू मांडू पहुंचता है और मांडू पर वो कबजा कर लेता है हुमायू तो मांडू यानि की मांडू पर क्या क्या जाता है हुमायू के द्वारा कबजा कर लिया जाता है और जब मांडू पर हुमायू का कबजा हो जाता है तो बादूर्चा यहां से भाग जाता है और पस्षिम की ओर तट की ओर चमपानेर भाग जाता है चमपा नेर भाग जाता है हमायू यहाँ भी इसका पीछा करता है और हमायू के द्वारा चमपा नेर को भी क्या किया जाता है जीत लिया जाता है हमायू चमपा नेर को भी जीत लेता है जब हमायू चमपा नेर को जीत लेता है तो यह यहां से भाग जाता है अहमदाबाद को और अहमदाबाद को भागने के बाद यहां भी जब इसको दिक्कते होती है तो बिल्कुत तट पर जाकर क्या होता है यह काठियावार पहुंच जाता है यहां पर पहुंच जाता है इस तरीके से जैसे जैसे हमायू बहादुर पीछा करते जा रहा था उसके छतर को जित्ते जाद रहा था वैसे वैसे घुजरात का जो सासक बादुर्शा था वह एरिया छोड़ कर भागते जा रहा था और काठियाबार जाने के बाद क्या हुआ कि एक समय ऐसा हुआ जब पूरा लगभग घुजरात भी हमायूं के कि काठियाबार तक पीछा करते करते जाता है हमायूं के कभजे में गुजरात और मौलवा दोनों आ जाता है हुमाईوں के कशचे में दोनों आ जाते। लेकिन इतनी जल्दी से गुजरात और मालवा को हुमाईयों जीतता है, उतनी ही जल्दी से गुजरात और मालवा खुमाईयों के हाथ से निकल भी जाता है। बहुत लंबे समय तक यह इसके हाथ में नहीं रहता है और गुजरात के बहादुर हो जाती है इसके बाद वैसे बहादुर शाह की समस्या लगभग शमाप्त हो जाती है उधर से कोई चुनोती हमायों को नहीं मिलता है यह प्रश्ण यह उत्पन होता है कि आखिर जब हमायों गुजरात को और मालवा को जीत चुका था बहुत जल्दी जीत भी लिया तो फिर बहुत जल्दी गुजरात और मालवा उसके हाथ से क्यों निकल गया यह हमें जानना है तो सबसे पहले यह जानना है कि आखिर गुजरात और मालवा हमायों के हाथ से क्यों निकला यहाँ पर एक प्रश्ण हो जाता है कि इतनी जल्दी जीता तो फिर प्रश्ण यही है कि ग गुजरात और मालवा हाथ से क्यों निकला मालवा हाथ से क्यों निकला हाथ से क्यों निकला यह अपने आप में प्रश्ण और पीटी का भी यह प्रश्ण हो सकता इसे तरीके से तो जब जीत लिया और गुजरात और मालवा इसके हाथ से क्यों निकला तो इसका सबसे पहला का करन हो जाएगा कि हुमायू क्या किया था कि सबसे पहले गुजरात और मालवा को जिद लिया तो गुजरात अपने भाए असकरी को दे दिया था गुजरात असकरी को जो इसका भाए था कामरान असकरी बताया था असकरी को और असकरी को गुजरात का प्रांतपति एक तरीके स से बनाया सुपूर्द कर दिया लेकिन असकरी क्या था अनुभवहीन था असकरी क्या था अनुभवहीन था और इसको इतने प्रशासन की और उस तरह के पूटनितिक छत्रों में रहने की योकिता थी नहीं था एक यह का रहा था इसके हाथ से निकलने का अब दूसरा प्रश्ण यह भी आप कह सकते हैं कि जब असकरी अनुभवहीन था तो फिर उसको गुजरात की प्रांथपती बनाने क्या जरूरत है हुमायू क्यों नहीं रहा था हुमायू क्या था कि सामरिक महत्व का किला था और इस सामरिक महत्व का किला से क्या था कि इसका बहुत विशेश महत्व था क्योंकि एक तो यहां की जलवायू बहुत अच्छी थी वह सकता है कि कुछ उसके जलवायू अच्छी थी तो रहने के दृष्टि कौन से दू सकता था गुजरात और मालवा पर नियंद्रत इसलिए मांडू में अपने हुमायू रुग गया जो सामरिक महत्व का अधिक था और गुजरात का प्रांतपर्ति असकरी को बना ते लेकिन असकरी अनुभव हिन था यह दियान में रखेंगे तो पहला पॉइंट यह दूसरा पॉइंट जो और सफल यहाथ से निकलने के कारण था कि गुजरात की जो जनता थी गुजरात की जनता वह गुजराती गुजराती सासन का आधी ती गुजराती सासन के आधी कहने करता है सासन का आधी कि वह बहादूर शाक्य दिन सासित हो रहे थे तो उसी प्रकार से अपने गुजरात के सासक से सासित होना चाह रहे थे हिमायू के सासन को जनता कस्तर पर स्विकार नहीं किया जा रहा था कि एक बहुत बड़ी शमस्याती और इसके कारण हम देखते हैं कि हिवाईउं के समय में आये दिन क्या होता था वहाँ पे एक के बाद एक जनविद्रो होना एक के बाद एक जनविद्रो होना शुरू हो गया था एक के बाद एक जनवेद्रो तो आप किसी एक प्रॉपर शासक से लर सकते हो लेकिन ज़़ी पूरी जनता आपका समर्थन ना करे आपके प्रशासन के एकसेप्ट ना करे और एक के बाद एक जनवेद्रो होने लगे तो फिर आपके लिए बहुत बड़ी चुनोती हो जाती है और चोंता क्या था, कि ठीक इसी समय क्या हुआ, कि जो जैसे-जैसे यहां पर हिमायूं की कमजोर इस्तिती होती जा रहे थी, तो बहादुर शाहत्वला की पराजित हो चुका तर उसकी मृत्यू भी हो चुकी थी, लेकिन बहादुर शाह के सरदार जो थे, बहादुर शाह के सरदार, सरदार के द्वारा उनह धीरे-धीरे अपनी सक्ति सन्योजित करके हिमायूं के साइनिकों पर आकर्मन करना, छिट-पुट-छित्रों को जीत लेना एक तरीके से इस तरीके का वो काम करके हिमायूं की सक्ति को कमित कर रहे थे आपस में विभाजेते तो इन सब कारणों से क्या हुआ था कि हिमायू को जितनी जल्दी गुजरात और मालवा पर अधिकार कर लिया था उतनी ही जल्दी उसके हाथ से निकल गया क्यों निकल गया तो गुजरात का जो प्रांतपती असकरी को बनाया वो अनुभव हिन था इसलिए गुजरात की जंता गुजरात की सावित वहां के सास्सक से सासित होना चाह रहे थे इसलिए ले के बाद एक द्बें रूर पर उसके अड़े पर हमले कर रहे थे और मुगल सरदारों में आपसी विवाद था मत विवाजन था वह भी इसके उसफलता का कारण बनता है तो यह ध्यान में महत्व क्या रहा तो गुजरात अवियान का महत्व क्या रहा इसके बारे में हम लोग घ्यांसे हैं चर्चा करते हैं तो गुजरात अवीयान का in सबसे पहला पॉइंट तो यही कि मुगल का सामराज विस्तार नहीं हो पाया, क्योंकि आपने देखा है अभी जस्ते पिछले पेज में कि जितनी जल्दी मालवा और गुजरात मायूं के अधीन आया, उतनी ही जल्दी पुना उसके हाथ से निकल भी गया, क्योंकि जब उतनी मतांतर होने लगी थी, तो फिर धीरे धीरे हमायूं को पुर्व से सिर्खा की भी चुनोती मिलने लगी थी, और हमायूं और असकरी जो उसका भाय था, उसमें भी जो थासो मत भिनताएं होने लगी थे, तो फिर वो क्या हुआ कि मांडू को छोरकर हमायूं दिल्ली आ जाता है और जैसे दिल्ली आ जाता है, तो फिर क्या होता है कि धरे धरे गुजरात और मालवा उसके हाथ से निकल जाता है इसलिए क्या होता है कि सामराजी का विस्तार नहीं हो पाता है लेकिन इसका दूसरा मत यह है कि बहादूर शाह का खत्रा हमेशा के लिए समाप्त हो गया और जहर सी बात है हमेंसा के लिए समाप्ट हो गया तो इसका लाव प्रतिज्वंदी ञाएंधर पुर्व की और अपना ध्यान लगा सकता था था क्योंकि अभी गुजरात की तरब से उसको कोई चुनोती मिलने वालें तो अपना ध्यान लगा शक्ता यह एक महत्तपुर्ण इसको साम्रेक ला मिला मुगल का सामराज विस्तार तो नहीं हो पाया लेकिन बहादुर शाह का जो खत्रा था वह हमेशा के लिए शमाप अब पसिन से आपके उपर जो खत्रा था वो समाप्त हो गया तो आप पुर्व की और अपनी पूरे ध्यान लगा कर हमायू सेरखा को देख सकते थे लेकिन इसका एक और ड्रॉबैक गया कि लगभग यह जो है सो आप समझ सकते हैं कि 32-33 की घटना है और लगभग 2-3 साल तक हमा ने अपनी शक्ति काफी बराली क्योंकि धर हमायू ध्यान नहीं दे पाया और जब सेरखान अपनी शक्ति काफी बराली यह आगे चलकर हमायू के लिए चुनौती के रूप में सामने आया तो गुजरात अभियान का दोनों रूप से महत्त्व है सामरादी विस्तार नहीं ह जैसे वह बहादुर शाह को अपनी पूरी शक्ति के साथ दमित करना चाहता था और चुनार का घेरा उथा लिया था ठीक अब वह अपनी पूरी शक्ति के साथ जो है उसको दमित करता था अब जाहरशी बात है कि एक प्रतिद्वंदी समाप्थ हो चुका है जिस तरीके से अब हुमाईयू का जो अगला प्रतिद्वणदी है कौन है जिससे इसका संघर्ष होगा वहैं सेर्खा तो जहिरशिपात है कि अब जो एख सेर्टा और हुमाईयूं चैनल से खां और हुमाईूं तो सेरखां और हुमाईूं का जो अब संघर्ष की शुरुवात होती है तो सबसे पहले क्या होता है कि लगभग 1537 इस्वी में हुमाईूं के द्वार दूसरी बार चुनार का पुणः घेरा डाला जाता है इस पर भी वो क्या होता है कि जीत तो इस बार लेता है अफे लंबे जद्धो जहद के बाद क्या होता है कि इसके पास एक रूमी खां नामक तोपची होता है यह रूमी खां पहले गुजरात के सासक बादुर्शाह की सिवा में था बादुर्शाह से इसको जब उसको पराज जी था ये और इसी उस्मानी रुमी खां की सहता से इसने चुनार के घेरा पर कबजा कर लिया इस बार काफी जद्दो जहर के बाद क्या होता कि हमायूं के द्वारे चुनार पर कबजा कर लिया जाता है और जब हमायूं कबजा कर लेता है तो इसी बीच सेर्शा क्या करता है कि एक अन्य मजबूत किले रोहतास गड़ पर रोहतास किले पर अधिकार कर लेता है और जब रोहतास गड़ के किले पर अधिकार कर लेता है तो फिर क्या होता है यहां पर कि रोहतास गड़ के किले पर अधिकार कर लेने के बाद क्या होता है कि यहाँ पर यह भी एक सामरिक महत्यु का किला था और इस सामरिक महत्यु के किले पर अधिकार कर लेने से क्या होता है कि सेर्षा की सक्टी में और ब्रदी हो जाती है अलांकि जब यहाँ पर यह भी ध्यान में रखना है कि जब 1537 में सेर्खा के द्वारा हमायू को खो देता है तो हमायू फिर से एक बार क्या होता है कि इधर रोहतास का किला भी जीत देता है और शेर्षा के द्वारा हमायू के समक्ष एक समझोता का प्रस्ताव रखा जाता ह और जो एक समझौता का प्रस्ताव रखा जाता है उसमें यह कहता है कि बंगाल उसके अधीन रहने दे क्योंकि उसके पहले वो बंगाल को जीत चुका था है बंगाल उसके अधीन रहने दे और बंगाल उसके अधीन रहने दे इसका पहला प्ववांट और दूसरा प्ववांट का कि बदले में जो है वह 10 लाख 10 लाख दिनार प्रती वर्ष सुलका मैंने की हमायों को देगा अब यह समझाटे का प्रस्था और सेरशा के समझाटे के पर विश्वास करना या ना करना वास्तम उसने दिया था एक तर्क की बात है क्योंकि से बहुत चतुर्शा सकता जैसे आपने देखा कि यह चुनार का खिला खोया उसको लगा कि जब इसे बचा नहीं पाएंगे जब तक हुमायू चुनार के किले को बचाने जीतने में था त तो हुमायू ने संभवता इस प्रस्ताव को नहीं माना और फिर वह बंगाल का अभियान करने का निश्य करता है हुमायू बंगाल अभियान करने का निश्य करता है और हुमायू जो बंगाल अभियान करने का निश्य करता है तो जैहर शिबात है कि इस बंगाल अभियान के है इसका कारण है कि स्वर्ण की प्राप्थि बन्गाल से वह तरा उस स्वर्ण की प्राप्थी इसके कारण, दूसरा क्या था कि बंगाल एक समुदर तट्टेय परान था, तो बंगाल का ब्यापार जो था, ये भी इस पर हुमाईउं का ध्यान था, आर्थिक संबर्धी हो सकती है, तीसरा हुमाईउं का था कि यहाँ का जो कृशी उतपाद, वह भी हुमाईउं के तो इन टा तो इन किश्वर्नाप्राप्ति के उध्य से बंगाल के संवर्द व्यापार पर इकाधिकार करने के उध्य से क्रशि उत्पाद पर अपना एक तरीके से कराधी की प्राप्ति होती, उसको ध्यान में रखते हुए और शेर खान बंगाल के जिस साथक को पराजित किया था, वो भागत और हुमायूं के पास आ चुका था और हुमायू से सहतायासना करके वो बंगाल सहतायासना करता है इसी प्रिष्ट भूमे में हुमायू क्या करता है कि बिना तैयारी के बंगाल अवियान करने का निस्षय कर लेता है अब हमायूं का क्या होगा सेर्षा से दो शंगर्ष होगा और उस शंगर्ष में आपको देखना है कि कहां पर क्या होता है तो अब क्या होता है कि हमायूं के साथ सेर्षा का दो शंगर्ष होता है एक होता है 1549 में जो कहलाता है चौसा का युद्ध और यह जो चौसा का और यूपी की सीमा बनाती है कर्मनासा नदी के किनारे है और इस युद्ध में क्या होता है कि हुमायूं की पराजय और शेरखां की विजय होती है और इसी युद्ध के बाद शेरखां द्वारा हजरते आला की उपादी धारन की जाती है शेरखां की विजय होती है हुमायूं का और हुमायूं इसमें युद्ध में जान बचा कर भागता है और एक भिस्ती की सहता से वो कर्मनासा नदी को पार करता है कर्मनासा को पार करता है और अपनी जान बचाने म में मदद पहुंचायी थी हुमायून उसको पारितोसिक दिया और पारितोसिक क्या दिया तो उस भिस्ती को हुमायूने एक दिन का दिल्ली का बादसा बना दिया एक दिन का चम्रे के सिक्के प्रचलित किये, अपने नाम के चम्रे के सिक्के चलाएं, ये पॉइंट पीटी में कभी-कभी पूछा जाता है, तो ये ध्यान में रखेंगे, तो चौसा का युद्ध 1549 में हिमायू और शेरिशा के बिच कर्मनाशा नदी जो बिहार और यूपी की सीमा प चम्रे का सिक्का चलाता है, अब हिमायू जान बचा कर फिर क्या होता है, और आगरा आता है, इसी समय यहां पर क्या होता है, कि कामरान भी आता है, असकरी भी आता है, लेकिन कामरान और असकरी में अव्यान कैसे किया जाए, किस तरीके से त्यारी किया जाए, तो कामरान औ अपने शैनिक के साथ फिर शे वो चला जाता है काबुल कंधार लाहर मुलतान जहां का वो शार्षक रहता है वहां पर चला जाता है अब जाहर सी बात है कि 49 में हारे थे तो सेर्षा की सक्टी का विस्तार हुआ था तो फिर अगली मुलाकात होती है दूसरा युद्ध होता है का युद्ध कहते हैं और इस कन्नोज या बिलग्राम के युद्ध में भी क्या होता है परिनाम पहले ही की तरह रहता है किस कन्नोज या बिलग्राम के युद्ध में सेर्षाह की जीत होती है सेर्षाह की जीत होती है और हुमायूं की पराजय होती है हुमायूं की क्या होती 15 वर्ष का समय है, हिमायों के काफी कठिन धिन रहते हैं, काफी भटकते हुए दिन बीचते हैं 15 वर्षों में, और किस प्रकार से इनके कठिन धिन होते हैं, कैसे भटकते हुए बीचते हैं, यह मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन अब यहाँ पर यह प्रश्न उत्पन होत कि आखिर चौसा के युद्में और कन्योज या बिलग्राम के युद्में उमायूं की पराजय का क्या कारणता या कुल मिलाकर जदि यह देखा जाए कि सेरशाह के बुरुद्ध हमायूं की और सफलता का क्या कारणता था वह ध्यान में रखना है एक हम हेडिंग बनाते हैं अगले स्लाइड पर चलते हैं और उस स्लाइड में लेखेंगे अखिर सेरखा के बुरुद्ध हमायूं के और सफलता का कारण हमायूं के और सफलता का कारण कि सेरखा के बुरुद्ध हमायूं के और सफलता का कारण क्या था वह आपको ध्यान से समझना है तो हुमाईउं के और सफल्ता का कारण था सबसे पहला कारण किया था कि जैसे मैंने पहले ही कहा कि बिना तयारी का उसने बिना तयारी का उसने बंगाल का अभियान किया था और बिना तयारी का बंगाल अभियान किया था और बिना तयारी का बंगाल अभियान किया था तो जाहर ची बात है कि ना तुस्यान ने तयारी थी ना उस तरह की सूच गौर तक को जीद लिया था, तो एक, उसरा क्या था कि सिर्खा ने जान बूज कर इसको बंगाल तक जाने दिया था, गौर तक जाने दिया था, जान बूज कर उसको गौर तक जाने दिया था, जो बंगाल के उस समय राज़दानी थी, तीसरा जब यह गौर तक पहुँच गया था, तो फिर क्या हुआ, सिर्खा ने क्या किया कि पीछे से रशद पंग्ती काट दी, पीछे से रशद पंग्ती काट दी, और जब पीछे से रशद पंग्ती काट दी, तो जायर ची बात है, जो सैनिक कुमुक होता है, जो रशद होता है, वो हमायों को मिलना बंद हो गया, चोथा क्या हुआ कि युद्ध के दोनों ही अबसर पर, यानि कि जो चौसा का युद्ध हुआ था, और जो कन्नोज या बिलग्राम का युद्ध हुआ था, दोनों ही अबसर पर गलत मैदान का चैन कर लिया था, गलत मैदान के चैन करने करता है, कि इसने क्या क्या था, युद्ध भूमी का जो नीचला हिस्सा होता है, नीचले हिस्से में अपना कुमुक लगाया था, या अपना डेरा डाला था, अपना कुमुक लगाया था, तो जायरशी बात है, अब समस्या क्या हो कि इसका, तो पा मांसुन वर्षा का सीजन शुरू हो चुका था मांसुन वर्षा शुरू और जायर सी बात है कि मांसुन वर्षा शुरू हो चुकी थी आप नीचले सीजन में अपना कुमुक लगाए हुए हैं तो नीचले एरिया में कुमुक लगाए होने के कारण क्या हुआ था कि युद्ध के दोनों अवसर पर हुमायू के खेमे में पानी भर जाएगा तो सान्य चाबनी में परिशानी होनेगी छठा आत्मा इसका कारण क्या था कि अन्य जगों पर जो भी सेरखा के विरुद्ध शेरखा के विरुद्ध हुमायू असली कूट नितिक प्रतिभा का परिचाय नहीं दे पाया और बिना तयारी के वह बंगाल मांडू तक चला गया था यह एक हुई दूसरा क्या था कि आठमा पॉइंट यह था कि जो अफगान शक्ति का हुमायू ने गलत अनुमान लगाया था और बिहार बंगाल के जो समय नुहानी अफगान थे उनके कोई बरे लीडर नहीं थे और उसको जदि कोई भी एक लीडर नित्रित करता तो उसके बैनर तले आ जाते और यही सिरखा ने किया था यह हुमायू अंदाजदा नहीं लगा पाया था कि सिरखा के पीछे कितने अफगान सकती है कितने उसके पास ताकत है यह इसकी बड़ी गूल थी इसलिए मैंने कहा कि कुटनितिक प्रतिभा का परिचाय नहीं दे पाया क्यो तो उसके सिरखा के तफगान के शक्ति का नुमान नहीं लगा पाया था नौमा क्या था कि मायूं को अपने भाईयों से भी शहयोग नहीं मिला था कई अबसर आये जब भाईयों नहीं मायूं का शहयोग नहीं किया तो जाहर सी बात है कि जब अपने शहयोग नहीं किया करना करना और विश्वास की भावना कि हिमायू को लगता था कि जदी कामरान आगरे में अधिक दिन सक रहेगा तो कहीं वो कामरान आगरा प्रधिकार कर ले और वह न मुगल बादसा बन जाए इसलिए वह भी उसके रहते हुए आगरा से बहार नहीं निकलना चाहता था तो स नौज की युद्म उसके अन्भाईयों असकरी ने उसका सहयों क्या था लेकिन वह पूरी तरीके से जो सभी भाई को एर्जुट होकर मिलता वो लाब नहीं मिल पाया था यह नौदस पॉइंट थे जो सेरखा के बुरुद हमायूं के और सफलता का कारण बना था तो एक प चुनार का घेरा उसका क्या परिनाम हुआ था फिर वह था फंद्रस्व एकतीस बत्तेस में दूसरी बार हुमायूं सेरखा की मुलाकात कब से सुरू होती है फंद्रस्व साइटीस में यानि कि यह 5-6 वर्स में हुमायूं जब गुजरात में और अन्यकार्यों में लगा र पर जब बंगाल को जीता है तब हुमायूं फिर से क्या करता है बंगाल के अभियान क्यों बरता है वो भी आपको बताया बंगाल का भियान में सेरखा उसको जानबुज कर गौर तक पहुंशने देता है कि ताकि वो जब काफी आगे निकल जाएगा तो पीछे से उसकी रस को अशफलता का कारण क्या था यह नोदस पॉइंट आपको बता दिया अब जैसे मैंने पहले ही बताया था कि पंद्रह सो चालिस से लेकर क्या होता है कि एक सिर्षक के सारे जदी सिन लें कि हिमायूं के अंतिम हिमायूं के कठिनाई वैसे पूरा जीवन ही उसका कठनाई भरा रहा था कठनाई भरे समय तो हिमायूं के यह जो कठनाई भरे समय है बिसिकली आप इसको सासक के बाद जब 1540 में पराजित होता है तो 1540 से लेके 1555 तक का जो समय है ये कटनाई भरे दिन है सबसे पहले क्या होता है कि पराजित होने के बाद हुमायूं क्या होता है बाग जाता है क्योंकि काबुल कंधार मुलतान लाहर कामरान के कबजे में था वहां पर जा ने सकता था क्योंकि एक दूसरे में जो था सो मत्भेद था और अब स्वास्ती तो सिंध भाग जाता है और यहां पर जो जो सिंद के सासक थे, जो अन्य सासक था उसने भी हिमायू की सहायता नहीं की, जो सिंद के सासक थे, जो अन्य एक दो सासक थे, उसने भी सिर्खा के बुरुद हिमायू की सहायता नहीं की, जब सिंद के सासक ने सहायता नहीं की, तो अंत में क्या होता है कि हिमायू इरान के सा साह के दरवार में चला जाता है और जब वहां चला जाता है तो काफी लंबा समय ब्यतीत करता है और लेकिन फिर क्या होता है कि काफी पूरे दस बर्शों के बाद क्या होता है कि इरान के सासक के सहता से ही फिर्शे क्या होता है कि एक बार आता है तो सबसे पहले क्या होता है कि ठीक पास साल बाल 1545 वो क्या करता है कि इरान के सासक के सहयोग से अपने भाई से काबुल प्लस कंधार छीन लेता है हिमायों क्या करता है काबूल और कंधार पर कबजा कर लेता है किसके सहयोग से तो इरान के साह के सहयोग से कबजा कर लेता है और फिर धीरे धीरे अपनी सक्की संजोते हुए 1555 में क्या करता है कि सेर्शा के उतर आधिकारियों को दो युद्धों में पराजित करता है जिसमे एक युद्ध का नाम है मच्छी वारा का युद्ध मच्छी वारा का युद्ध और क्योंकि सेर्षा की मृत्यू 45 में हो जाती तो मच्छी वारा का युद्ध और दूसरा सरहिंद का युद्ध ये दो युद्ध लड़ता है हमायू सेर्षा कुतरादिकारियों से सरहिंद का और एक बार फिर शे क्या होता है दिल्ली की गद्धी पर बैट जाता है यानि कि मुगल शम्राथ फिर एक बार बनता है और इमायू का जीवन बरा है दिल्चस्प रुमानियत बरा कहते हैं कि बादसा बना बादसा से फिर वेघार हो गया सासक का जननी की सम्राज छिन गया फिर शम्राथ बनता है तो इस तरीके से दिल्ली के गद्धी पर बैठता है लगबग 6 माह तक सासन भी करता है लेकिन उसी के द्वारा दिल्ली में बनाएगे एक पुस्तकाले जिसका नाम था सेर मंडल पुस्तकाले या अपने पुस्तकाले कि कुछ कहते हैं सीडियों से या उसके प्रतम मंदिल से गिरकर हमाईउ की क्या होती है 1556 में मृत्य हो जाती है और जब 1556 में मृत्य होती है उसी समय क्या होता है कि अकबर कालन और जो पंजाम में एक जगए वहाँ पर शासक उसे बना दिया जाता है या सिर्षाह के बार् आपको अक्बर के पास लिए चलेंगे अब जब आप हिमायू को इस तरीके से पूरी तरीके से जान गए हैं कि हिमायू के सामने क्या क्या था किस तरीके से उसने काम किया तो जैसे मैंने पहले ही बताया कोश्चा नहीं को सकता है कि सासक के रूप में हुमायू का मुल्यांकन सासक के रूप में हमायू का मुल्यांकन और जब सासक के रूप में हम लोग हमायू का मुल्यांकन करेंगे तो सबसे पहले तो आप ये जान लिजे कि हमायू के उपर कई सारे आरोप भी लगाया जाते हैं और उसके उसफलता का वो कारण भी माना जाता है हुमाईयों के उपर हितिहासकारों ने आरोप क्या लगाए हैं? भाभी देखना होगा और क्या वास्तम उसकी सत्थिता कितनी है? यह भी देखना है? आरोप क्या लगाए? और दूसरा हुमाईयों के सासनकाल का जो मुल्यांकन है इसको दो भागों में बाट कर किया जा सकता है जो इसके सासन का समयकाल है यानि एक 1530 से लेके 1536 तक का जो फेज है वो और फिर 1537 से लेके 1540 तक का जो फेज है वो इस दो तरीके से और फिर आप इसमें क्या कर सकते हैं कि एक कंक्लूजन पर पहुंच सकते हैं निसकर्स पर प हुमाईउ पर जो उसके कहते हैं को सफलता का कारत की पहला हुमाईउ जो था सो अफीम खाने की आदत थी एक ये दूसरा हुमाईउ के आपर आरूप लगाया जाता है कि जब शेर खांपने शक्ति सन्योजित कर रहा था तो हुमाईउ दिल्ली में दीन पनाह भवन बनाने में .धिन पनाध भवन बनाने में बैस्ति था एक यह दूसरा कुछ इतियासकार कहते है कि इसे अच्चेधिक नसे करने की आदत थी कुछ इस तरह से भी कहते है फिर चौनथा कहते हैं कि इसने जो राजिक का प्रारम्ष में ही जो विभाजन कर लिया था अपने भाईयों के साथ जो ये प्रेम से पेश आया ये इसकी कम जूरी थी और ये इस पर आरूप लगाया गया है सबसे पहले बात यह है कि जो अफ्हीम खाने के आदा थी तो हिमाइई कोई पहला बात्सा नहीं था या कोई पहला सा सकने था जिस काफी भांग खाने के आदा थी बाबर भी खाता था लेकिन उसके बावजूद उसने चार युद्धों में विजय प्राप्ति की मुगल शामराज की अस्थापना की यह भी जरूर है कि वह खाता था जिसका मतलब यह भी नहीं को हमेशा ही खाते बादस यह सकता है कि इस समय जो सिमायू ने दो सबाल व्यतीत के दिनपना के भवन बनाने में उसमें अपनी सन्योजित की होगी गुजरात के सासक ने अपनी सक्थी सन्योजित की बढ़ाए लिए लेकिन दिनपना बनाने के पीछे मूल उद्देश उसका यही था कि वह सत्रू औ तो दोनों को उससे प्रभावित करना चाहता था और संभवत यह भी कारण हो सकता है कि गुजरात का सासक कई बार जो उसने मालवा को जीत लिया था उसकी सिमा आगरा तक मिल जाती तो आगरा पर जदी कबजा हो जाता तो वो दीनपना अर्था दिल्ली जो उसने उसके एरिय उन्हें नहीं शुरू की थी बलकि ये ताइमूरी परंपरा ही थी और पहले भी जब मैंने आपको बताया है उससे में अभी भी और आगे भी राजी को लेकर उत्राधिकार को लेकर शंघर्श होता है अकबर के बाद जब जहांगिर का राज्या रहुन होगा तो जहांगि मुत्राधिकार का चुकि अस्पस्ट नियम था नहीं तो आप देखते कि हर एक जगा होते रहता है यहां भी हाँ यह जरूर है कि राजी का आपस में विभाजन से राजी का आर्थिक आधार कमजोर होता है लेकिन इससे यदि आप भाईयों में आपसी मेल मिलावत रहता तो उतनी बड़ी समस्या नहीं आती जितना कि राजी के विभाजन से हुआ था लेकिन यहां यह जरूर माना जा ze सकता है किसली हिमायूं दोषी किस हद तक धा ये काना मुश्चिल क्योंकि यह परंपरा हिमायूं को विरासत में मिले पर नहीं परंपरा नहीं शुरू कि दिक और बावर ने भी हमायू को अपनी भाई के साथ प्रेम से पेशाने की सला देती हलांकि जब आप एक सासक बनते हैं तो सगे संबंदी जो होते हैं सो सामराजी समसे उपर उसमें सगे संबंदी का स्थान गौन हो जाता है इस दृष्टि कौन से देखा जाती हमायू का यह जो और अपने हिसाब से हर एक लोग अपने अपने हिसाब से विसलेशन करते हैं मैं जो इतिहास को समझता हूं उस हिसाब से मैंने विसलेशन करके आपने शामने में रखा है आप इतिहास को परकर अपने हिसाब से इस जो हमायू के उपर आरोप लगाएगा है उसका विसलेश तक यह फेज जो है यह बिल्कुल हिमायूं का सफल फेज रहा है और 1537 से लेके 1540 तक का जो पेज़ हिमायूं का यह एक और सफल फेज रहा है यह तो दोनों तरीके से मुल्यांकन आप कर सकते हैं आप यहां देखें 1530 1536 में आप देखते हैं कि यह दोराहा का युद्ध करता यह संदी समझता करने के लिए एकी बराबर की स्विग किया ड़ता है और यह तक क्या होता है कि बहादुर शाभ भी पूरी तरीके से समाप और गुज्रात से तरफ से जो चुनोती थी हमायों को वो भी समापत हो जाता है तो 1530 से लेके 1536 तक का जो समय है हमायों के सासन काल का वह उसके सफलता का दोरा इस बीच में उसको कोई खास औस फलता उसके नसीब नहीं हुई थी उसकी औस फलताएं कब से शुरू होती है तो जब उसका सामना से शुरू होना होता है तब उसकी औस फलताएं सामने आती है दूसरी बार आपने जब देखा कि 1537 में उसने फिर शे एक बार चुनार का किला के घेरा डाला तो चुनार को जीत तो लेता है लेकिन इस अबसर कलाब उठा कर शेर्चा के द्वारा रोहतास के किले को जीत लिया जाता है फिर वो समझे संजोते का प्रस्ताव रखता है लेकिन हिमायों सेर्चा भी बहुत एक चतुर शा सकता है उसके संदी संजोतों पर विश्वास करना काफी कठेन काम था और फिर क्या होता है 1549 में वो हारता है चौसा के युद में 1540 में हारता है कन्नोजिया बिलग्राम के युद में तो इस वासफलता के पीछे अर्थात सेर्खां के साथ जो हिमायों वासफल रहाता है इसके पीछे कारण क्या था अभी जस्त मैंने आपको नौदस पॉइंट बताया है कि सेर्खां के पीछे हुमायों के उसकलता का कारण क्या था वह आपको यहां पर जब आप लिखेंगे तो इनलैसिस करना होगा कि इस तरीके से उसकलता का खारण था कुल मिला कर जब निसकर्स लिखेंगे तो निसकर्स के रूप में यहीं लिखाएंगे कि जो भी हो कि हुमायों के जो सासन के समय दो फीज में बाट कर देके तो पहला फेज उसके सफलता का फीज है दूसरा और सफलता का फेज है फिर उस ने अपनी शक्ती संजोजित की और एक तरीके से मृत्य प्रय या कमजोर शेर खांके उत्राधिकारियों को पराजित करके फिर से वह भुगल सम्राज परकबजा करने में शफल होता है दिल्ली परकबजा करने में शफल होता है फिर से वो अपने आपको एक बार रिज्टेबलिस कर लेता है तो इसको इस तरीके से कुछ आप मुल्यांकन कर में लिखेंगे और इसकी समस्यायें भी क्या तीकिते कि एक सासक है दिल्ली में आगरा में वो है और दो चोर पर उसके दो प्रबल शत्रु एक शत्रु कहा है पुर्ब में है और दूसरा सत्रु किदर है पस्जिम है तो जायर सिबातेट एक एक सासक है जर्दी वो पस्जिम में को मिला था और यह तरीके से आप कह सकते हैं कि यदि कोई अनिशासक होता तो उसके लिए भी कटनाया पैदा कर शकता था हलांकि कुछ अबसर आए जब वहां उसने उसने बिलक्षन प्रतिवा और पूटनिती का परिचाय दिया कुछ ऐसे अबसर आए जब उसने कूटनिती के बारे में पूरे डिटेल से मैंने आपको बता दिया है और हिमायू के समय में जो आर्टिटेक है खासकर हिमायू का मकबरा है जो दिल्ली में उसके बेगम के मकबरे के नजदीक बना हुआ है वो एक नई सैली के सुरुआत का संकेतक है जिसमें दोहरे जो डबल गुम्ब सबसे बड़ी बिसेशता है मैंने पहले भी कहा कि मुगल आर्टिटेक्ट जो है हम आपको जब पूरे मुगलकाल का राजनितिक समाजी का आर्थेक तिहास सब पर लेंगे मुगलकाल में जो अस्थापत्य है साहित्य है संगीत है चित्रकला है इस बलग से आपको बताएंगे यहीं पर आप जान लिए य Holiday जो आपको आगे समझ मैंगा कि मुगल चित्रकला की सुरुआत जो हुति हैj वो हुमायू के संद्रक्षन में ही शुरुआत है जब हुमायूम इरान के साह साहमास्प के दरवारशाह के यहां रहता है तो वहीं पर उस diagnose आकारिया के साथ जह से मुगल चित्रकारी की शुरुआत ही थी तो हिमायू के समय से ही मुगल चित्रकला बहुत चारे कला का विकास होना शुरू हो जाता है लेकिन इसकी डिटेल चर्चा हम करेंगे अलग से जब अस्थापत चर्कला के सेक्षन वाएंगे तब अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सेक्षन अच्छा लगा होगा समझ में भी आया होगा काँकि काफी अनलैसिस होई है डिटेल्स आपके पास गया है अगले वीडियो में हम अकबर पर पहुंचने से पहले सेर्शा पर चर्चा कर लेंगे और सेर्शा एक बीच में मह अबल मा जाएंगे अकबर फिर जहांगेर फिर शाह जहां फिर और अरण जेव इस तरीके से हम लोग क्लास करते जाएंगे मैं उम्मीद करता हूं कि यह आप लोगों को अच्छा लगा होगा अन्य वीडियो की तरह ही आप इसको देखे अपना नोट्स डवलप कर लेंगे और आप यह आपके मित्रों में से ज़yni Academy का कोई GS का सबस्क्रिप्शन लेते हैं तो आप मेरा रिफ्राल पोड शंकर वाई टी परियोग करेंगे तो आपको 10% का डिस्कौंट मिल जाएगा तो आप मेरा रिफ्राल पोड यूज करें आपको 10% का डिस्कौंट मिल जाएग इसी प्रिकार से आप G.S का Iconic subscription भी ले सकते हैं और Iconic subscription बारामंद का लें 24 मंद का लें और आप मेरा Referral Code शंकर वाई-टी परियोग करेंगे तो आपको 10% का discount मिलेगा तब आप Plus Course में मेरी शाध्यूर सकते हैं इसी प्रिकार मैं जोग्रफी और हिस्ट्री ऑप्शनल पेपर परहता हूं तो आप ऑप्शनल पेपर का भी अलग से 12 मंत का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और मेरा रिफ्लर कोड यूज करेंगे संकर वाइटी आपको 10% डिस्कॉंट मिल जाएगा तब आप जीस में और हिस्ट्री जोग्रफिय ऑप्शनल पेपर में मेरे शाथ जूरशक्ते हैं और इस वीडियो को सभी लोग लाइक करें सेयर करें सस्क्राइब करें ताकि अधिक सदिक लोग इसका बेनिफिट उठा सके और अगले वीडियो में आपके लिए मैं सेयरशा के बारे में डिटेल से लेकर आऊंगा तब तक इस वीडियो को देखिए लाइक कीजिए सेयर कीजिए सस्क्राइब कीजिए और सभी को थैंक्स है धन्यवाद है मिलते हैं अगले लेक्चर में सेयरशा के साथ